गूर्णिंग स्टुनेंट्स हम लोगों ने जहां पर टॉपिक खतम किया था हम लोगों ने क्या बात की थी हिमालयाज के बारे हम बात की थी हिमालयाज के बारे हम बात की थी अब हम किसके बारे हम बात करने जा रहे हैं अब लोग नदन प्लेंज के बारे हम बात करने जा र पर होते हैं वो न ढर्न प्लेंड यह मेज़rawdyss तीन रीवर्न के काराम मते कौण मेज़वर होती है यहां पर इंदस गंगा ऐंड ब्रमभुफ। कौन कौन स्रीवर आती है इंदस गंगा ऐंड ब्रमभुफ। अब हम सब लोग जानते हैं कि ये प्लेइन हो फूनसे प्लेटी नदर्ण प्लेइन किस स्वैल से बने हुए होते हैं एलूल स्वाइल ठीक है इपोजिसनस्टन जो ये आ किसमें होता है किसमें होता है millions of years में होता है और यह फैल्टाइल प्लेन कहलाते हैं कैसे प्लेन कहलाते हैं यह फैल्टाइल प्लेन भी कहलाते हैं बहुत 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 जादा होती है क्यों जादा होती है यह जो रीवर्स के कारण बनते हैं किससे कारण बनते हैं रीवर्स के कारण बनते है करनी यह जो रिवर्स होती है जब फ्लो करती है तो जो सोईल होती है का अपर पाट कई करती वो बहा ले जाती नाइstones बहस्मान जो एक अब लूखدة ओनाःई पाहए जो बनेगा इस रिवर्सेल लेड्रीन ही बनेगा क्ई иде書ाही लेंडी जो फल्टाइल लेंड का अपर पार्ट होता है अपर लेयर ही फल्टिलिटी होती है में अपर लेयर ही फल्टिलिटी होती है अपर लेयर में जो फल्टिलिटी होती है उसको तो बहा ले गया कौन बहा ले गया रीवर का वाटर अब यह जहां पर उसको रिलीज करेग इनका जो एरिया होता है एक प्रॉक्स किता होता है सेवन लैक स्क्वाइर किलोमेटर किता होता है जो प्लेन होती है इसकी जो लेंथ होती है वो किती हो सकती है है 2400 किलोमेटर लॉंग किती रेंज जो लॉंग हो सकती है किती लंबे जो सकती है कि 2048 किलोमेटर बहुत जादा होता है या आप लोग जहान दिजेगा 240 किलोमेटर लॉंग लिखा है 240 km long नहीं होता है यह थोड़ा समुझ से mistake हो गई है 2400 km long होता है कितना होता है 2400 km long यहाँ पे एक 0 लगा लिजेगा कितना होगा यह 2400 km long कितना होगा 2400 km long अब जो इसकी विर्थ होती है कि मिसं चोढ़ाई होती है 240 if 30 his true Rumnor की हो सकती है जो चोढ़ाई होती है कितनी यह सकती है में 240 say 320 km इस तेंटी किलो मेटर एप्रॉक्स हो सकती है ठीक है अब यह ऑम लोग बात करते हैं तो जो टीपोजीशनल वर्क होता है क्या होता है deposition work क्या वह बहके आती है वह जहां पे deposit होती है उस process क्यों क्या कहते है deposition work क्या बोलते हैं deposition work हम लुग बात करें तो gonna slope here haven't everything in a third time करते हैं यह updated कि यह कैसे बनता है तो यह कैसे बनता है जो नदर्न प्लेन होते हैं वो तीन सेक्षन में डिवाइड हैं जो नदर्न प्लेन होते हैं वो कितने सेक्षन में डिवाइड होते हैं त्री सेक्षन में डिवाइड होते हैं एक कौन पहला सेक्षन क्या होता है पंजाब प्लेंज पंजाब प्लेंज का मतलब नदर्न प्लेंज का वेस्टन पार्ट means जो नौर्थ साइड प्लेंज मने हुए हैं उनका जो वेस्ट पार्ट होगा नौर्थ साइड नदर्न प्लेंज में जो वेस्टन पार्ट होगा में उसका जो वेस्ट तरफ का पार्ट होगा उस पार्ट कम लोग क्या बोलते हैं पंजाब प्लेंस बोलते हैं क्या बोलते हैं पंजाब अब देखिए जो पंजाब प्लेंस होते हैं किस रीवर के कारण फॉर्म होते हैं यह इंदस रीवर के कारण इंदस रीवर हम लोग कहे इंदस रिवर तो पाकिस्तान में मैंग जूम पाड़ बैता है पंजाब से होते हुए पाकिस्तान जाती है यह रिवर जो होती है यह कहां जाती है पाकिस्तान तो जाती है बड़ कहां से कहां जाती है पंजाब से होते हुए पाकिस्तान जाती है पंजाब में फाइव रिवर सोटें पता होना चाहिए आप लोग को ओजो में रीवर कौन सी है सिंदु जो लांगे ठाइंट रीवर हो काँ सीद्प एकट है अहुआ अंब बात करते हैं कि इनzdस रीवर और उसकी ट्रीव ट्री ट्रिवू टैरीस कि बारे में अधूर जीलम मिसहायक इन्दस रिवर में रिवर हो गई अब उसकी हेल पर रिवर्वर उसकी जीलम दूसरी चनाव तीसरी रवी चौती पीज और पाँच मी सतलूज यह कहां से ओरिइणेट होती हैorkati कहां से हिमालेया से निकलती है और जहां पिए डॉमिनेट करती हैं क्या करती हैं डॉमिनेट करती हैं उस रीजन को हम लोग क्या बोलते हैं डॉपस बोलते हैं क्या बोलते हैं अब दूसरा जो प्लेन होता है वो क्या है गंगा प्लेन गंगा रिवर के कारण जो प्लेन बनता है वह कांगा प्लेन थ्री रि तीस्ता रिवर के बीच में होता है घागर और घीस्ता रिवर यह जो बनाती है कंगा रिवर काहं बनाती है नॉर्फ इंडिया नॉर्फ इंडिया हर्याना देल्ही यूपी तरह ली हर्ख उचर के आप पेंक्लूड कर सकते हूं कहा कहा आती ओना है नौर्थ एंडिया रीवर नौर्फ इंडिया में надlok north side में हिमाल्यया के निचे वा नौर्थ टरफ के भी part है फिर थोड़ा हैं पर्टे हैं रह्याणा अब इस्ट आसाम की बात कर रहे हैं वेस्ट वेंगॉल से इस्ट आसाम की तरफ वेस्ट वेंगॉल से इस्ट आसाम की तरफ की बात कर रहे हैं वहाँ पे कौन सी प्लेन आ जागी ब्रम्भ पुत्र प्लेन क्योंकि हमें पता है ब्रम्भ पुत्र कहां पर आती है आसाम अब हम लोग बात करते हैं तो जो नदर्न प्रेंज को फॉर रिजेन में डिवाइट किया गया है नदर्न प्रेंज को कितने रिजन में डिवाइट किया गया है फोर रिजन में कौन कौन से रिजन है भावर तेराई बंगार और कादर ठीक है अगर हम लोग भावर की बात करें तो भावर कहां पर आता है आप लोग को सिवालिक हिमाले के बारे में पिस्टी वीडियो में बताया गया था कौन से रिजन पाया था बावर रिजन पाया था है भावर प्लेंस होते हैं जिनकी जो विर्थ होती है जिस्ट इहोती है वह कितनी होती है 8-16 किलोमेटर होती है फिर जो तेराई होते हैं तेराई रीजन होते हैं या तेराई बेल्ट भी हम लोग बोल सकते हैं ठीक है बावर बेल्ट या बावर रीजन तेराई बेल्ट और तेराई रीजन बात करते हैं तो lying next to बावर बावर के just बात जो रीजन आता है जो बेल्ट आता है उसे हम लोग क् जो जंगली जीवन होता है वो वहां पर बतीर किया जाएगा और कैसा होगा forest होंगे तो white life मतलब जंगली जानवर की जो life होती है वो सारी life वहां पे होती जब्हुते है forest होता है तो forest में रहने वाले जानवर भी वहां पे होंगे आप नमो colaborत करते हैं किसकी bangar की bangar कहाँ पर होता है जो older alluvium plains होते है alluvium plains जो होते है means alluvial soil जो पहले पुराने plains होते है वहाँ पर क्या होता है एक flood plain level आता है जो flood के कारण जो मिट्टी बहक्ती और एक plain form करती है वो जो region होता है उसे हम लोग क्या बोलते है bangar belt बोलते है फिर खादर जो होता है वो यंगर होता है यंगर मतले जो नया नया फॉर्म किया है ऐसी ऐसे alubium plains, ventilate flood plains जो अभी है just फॉर्म किये गए हैं यह पुराने जमांग है मतलब बहुत सालों से जो बने हुए है पुराने हो गए वो क्या थे ओल्डर बंगार रिजन कहलाते थे आप जो नए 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 फार्म होंगे तुमने कादर बोलिंगे जो पहले से बने हुए है पुराने हो गए वो बैंगर थे ठीक है तो आप लोग को उमीद करता हूं ताफी अच्छे से नदर्ण प्लेन के बारे में समझ में आ होगा जो हमारा नेक्स्ट वीडियो आएगा वो किसके बारे में होगा नेक्स्ट वीडियो हमारा पेंसलर प्लेट यूज के बारे में होगा किसके बारे में होगा पेंसलर प्लेट यूज के बारे में होगा तीक है ओके स्टुडेंट्स थैंक यू